नमस्कार, मैं हूं देवांशु, आप देख रहे हैं News4Nation. यूपी में साल 2022 में विधानसभा के चुनाव होने हैं और bihar के कई राजनीतिक दल जो है वो यूपी चुनावी रण में उतरने जा रही है। इसी कड़ी में Jitan Ram Manjhi और Mukesh Sahani का अलायंस होने जा रहा है यूपी विधानसभा चुनाव को लेकर, और दोनों दल जो हैं वो जल्द ही लखनऊ में प्रेस कॉन्फ्रेंस करने वाले हैं। हमारी जानकारी के मुताबिक 4 जनवरी या 5 जनवरी को Mukesh Sahani और Jitan Ram Manjhi एक साथ लखनऊ में प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे और ऐलान होगा कितनी कितनी सीटों पर वो यूपी विधानसभा के चुनाव लड़ने वाले हैं। तो वहीं जेडीयू की बातचीत जो है वो बीजेपी से चल रही है गठबंधन को लेकर, यूपी चुनाव को लेकर। इस वक्त हमारे साथ बात करने के लिए जेडीयू एमएलसी Gulam Rasool Balyavi जी हैं। Mukesh Sahani और Jitan Ram Manjhi यूपी में मिलकर चुनाव लड़ने जा रहे हैं, जबकि आप लोग का गठबंधन जो है वो बीजेपी के साथ होने जा रहा है, चर्चाएं हैं। क्या जो Mukesh Sahani और जो मांझी एक साथ होने जा रहे हैं उसका इम्पैक्ट bihar में नहीं पड़ेगा? बीजेपी के खिलाफ लड़ने जा रहे हैं वो लोग।
देखिए, चुनाव यूपी का है और हर पार्टी स्वतंत्र है। राजनीतिक दल होता ही है चुनाव लड़ने के लिए, तो जिसका जहां जिससे एडजस्टमेंट होता है वो अपना अपने हिसाब से चलता है। तो मौजूदा जो उत्तर प्रदेश का होने वाला चुनाव है उसमें हर पॉलिटिकल पार्टी लड़ने के लिए तैयार है, लड़ रही है, तो उस पर किसी को क्या आपत्ति होगी? उस पर तो किसी को आपत्ति नहीं होनी चाहिए।
लेकिन दोनों मिलकर बीजेपी के खिलाफ ही तो प्रचार करेंगे, क्योंकि Mukesh Sahani लगातार रैलियां कर रहे हैं और बीजेपी के खिलाफ एक तरह से कह सकते हैं कि गरज रहे हैं यूपी में और यहाँ गठबंधन में।
वो अपनी पार्टी के लिए स्वतंत्र है ना, हर पार्टी अपने लिए स्वतंत्र है, तो उनकी पार्टी और उनको चुनाव लड़ना है, तो उस पर हमको तो कुछ नहीं कहना।
एक सवाल है Gulam Rasool Balyavi जी, आप भले ही जेडीयू के एमएलसी हैं, लेकिन आपकी पहचान एक और है इस bihar में और ख़ासकर यूपी में भी, कि आप धार्मिक यात्राएं करते हैं, धार्मिक तकरीर करते हैं और आने वाले वक्त में आपका झारखंड में कई जगह दौरा भी है, यूपी भी आप जाते रहते हैं, कई धार्मिक तकरीर भी वहाँ भी करते रहते हैं। ओबीसी की एंट्री चुनाव में हो रही है यूपी में, जिस तरह के भाषण वो लगातार दे रहे हैं, क्या लग रहा है जो खेला उन्होंने 5 सीटों पर कर दिया bihar में, क्या उस तरह का इम्पैक्ट पड़ेगा?
Bihar के बाद बंगाल भी गए थे वो, बंगाल में भी चुनाव लड़े, रिजल्ट दुनिया के सामने है। Bihar में जो सीटें उनको आई, ठीक है आ गई, लेकिन आज के डेट की क्या पोजीशन है?
आज की तारीख की क्या पोजीशन है वो अपनी जगह है, वो जानने की चीज़ है। और हर व्यक्ति को चुनाव लड़ने का राइट है। लेकिन हम ये ज़रूर कहेंगे कि चुनाव कोई भी दल, कोई भी व्यक्ति लड़े, लेकिन सामाजिक समरसता, आपसी भाईचारा और सद्भाव के माहौल में लड़े तो राजनीति और देश के विकास की डिज़ाइन समझ में आती है। कोई भी व्यक्ति किसी भी दल का हो, किसी भी समाज का हो, किसी भी धर्म का हो, अगर उत्तेजना और वेश फैला करके अगर यदि जनता के बीच अपनी पहचान और पैठ बनाता है तो उसको जनता बहुत दिनों तक स्वीकार नहीं करती।
तो इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा उनका यूपी चुनाव में, क्योंकि जिस तरह के भाषण वो दे रहे हैं, पीएम मोदी हो चाहे योगी को लेकर, वो लोग कह रहे थे वो तो रिटायरमेंट के बाद चले जाएंगे धाम पे, यूपी कौन देखेगा, आप लोग किसके हवाले रहिएगा, इस तरह के भाषण दे रहे हैं।
सन उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद अब तक इस देश का अल्पसंख्यक किसके सहारे था? किसी नेता के, किसी पार्टी के, किसी व्यक्ति के, किसके सहारे था? और क्यों इतना लोग मजबूर और कमजोर बनाकर अल्पसंख्यक को पेश करने का प्रयास करते हैं? कोई दो नंबर का अल्पसंख्यक है क्या, या दो नंबर का भारतीय है क्या? और इस देश ने, देश की मिट्टी में जो आपसी समाज में समरसता और सद्भाव की जो पूंजी है, उसको लाख कोई चाहे तोड़ लेना, वो टूटने वाला नहीं है। थोड़ी देर के लिए अच्छे लोग परेशान होते हैं, ख़त्म नहीं होते। चुनाव आया है, चला जाएगा, सब समाप्त होगा।
चलिए, जेडीयू एमएलसी Gulam Rasool Balyavi थे। फिलहाल अभी तक के लिए इतना ही। आप देखते रहिए News4Nation.